तर सोनी प्लेस्टेशन का वी आर्टू रियल्मी का नया टैबलेट इसके अलावा रेड्मी नोट 11 प्रो सीरीज 5G 4G दोनों पोको की नहीं स्मार्ट वाच पोको का एक्सफोर प्रो एमफोर प्रो काफी कुछ है आज की वीडियो में काफी सारे अपडेट्स हैं तो वीडिय प्रोडक्ट की मार्किट को लेके इंडिया में जितने भी होती हैं टीडव्यूस ना एक बैंड इयरफोन में 11 तो इसमें जो मार्किट शेयर है ना बोट का है 38.86 परसंट टोप पेर बोट और उसके आसपास भी कोई भी नहीं है सेकंड बात है रियल्मी फिर आता है स्मार्ट वोच की भी मार्किट की भारी में भी बात कर लेते हैं ये 2021 का चार्ट में बता रहा हूं आपको 2021 में जो स्मार्ट वोच की बत रही है मार्केट उसमें noise टॉप पर आया है जिसमें 27% मार्किट केप्ट्यर कर रखी है noise और जो second number पे वह हो है वह हो है 26% तो दोनों बिल्कुल इक्वल सही मान सकते हो, उसके बात आता है Firebolt, Realme, Amazfit, तो आप जुरू बताना कि आप audio products और smart watches जितनी भी उस करते हो, कौन सी brand की उस करते हो comment box में, इसके लाबा Sony ने reveal कर दी अपने PlayStation VR 2 का design अब देखते हैं कब तक launch होगा और ठेंसे stock में आएगा भी नहीं, हाला क इससे अच्छी खासी टकर लेगा, जो Facebook का Oculus Quest 2 आता है ना, इंडिया में मतलब officially नहीं आता है, बट इंपोर्टर गयारा करके मिली जाता है, तो उससे अच्छी खासी टकर ले लेगा VR से, और Facebook की बात करी रहे हैं, तो Facebook को more than 500 million dollar का loss हो चुका है, जबसे वो अपना नाम चें NI-56 is इसको recover कर पायेगा, या Facebook dead हो चुका है, आपके हिसाफसे, यालग है यह जो Metaverse है, मैं सच बहूतो हो मेरे इतना practical नहीं लगता की यहते है, future Metaverse, Metaverse मैं सच बहूतो हो मेरे इतना नहीं लगता है, मैरे को इतना practical नहीं लगता की अगर मेरे को कहीं घुमने जाना है, ब को लॉंच हो जाएगी और इसके असास साथ रियलमी लॉंच कर चुका है अपना नार्जो 50 और इसमें काफी कमाल की बात है अभी बताता हूं यह बई स्मार्ट फोन है जो मैं आपको कहा था रियलमी 8i बस एक हजार सस्ता कर दिया है और रियलमी 8i में 18 वाट की चार्जिंग बैटरी 50 Megapixel primary camera 33W की charging देखने को मिल जाती है और इनके launch event में एक बहुत बड़ी चोरी पकड़ी कही जो पहले भी रियलमी ऐसे कई बार कर चुका है मतलब जो gaming performance दिखाते है ना उसमें launch event में दिख गया कि वो screen recording दिखा रहे थे अब यह नहीं पता यह नार्जो फोन की तो क dynamic यार iPhone की screen recording दिखा था iPhone का gameplay दिखा था और नार्जो बोलके तो मतलब जितना गंदा बोलना चाहो Realme को बोल सकते हो इसके लिए इसके लाव पिछले tech update में मैंने आपको बताया था Realme बहुत जल्दी अपनी GT series में एक ऐसा smartphone launch कर सकता है इसमें 150 watt की fast charging और Dimensity 8000 या 8100 processor लगा हो को यह का जा रहा है कि यह Realme GT Neo 3 हो सकता है और इसके कुछ renders भी सामने आया है आपको अपनी screen पर दिख रहे होंगे और Realme GT Neo 3 की बात करी रहे हैं तो Realme GT Neo 2 इस पे एक दिन के लिए sale लगी थी 33,000 का आता है अगर आप prepaid दो मतलब कुछ भी cash on delivery नी कैसे भी payment करना चाहो उस पे 6000 off मिल रहा था मतलब 27,000 में मिल रहा था और अगर आपके पास HDFC का debit या credit card था कोई भी card हो उस पे 3000 additional off मिल रहा था तो Realme 9 Pro Plus 11 बहुत तगड़ा phone था हला कि अब sale खतम हो चुकी है बट Realme ने hint तो देई दिया जैसे GT Master Edition का था था थोड़ा वेट करोगे तो बार-बार यह sale लगती रहेगी हो सकता होली पे लग जाए कभी भी लग जाए बट यह sale बार-बार लग सकती है ऐसा मतलब Realme करता र बैटरी 18 वाट की charging 8 Megapixel camera और यह काफी budget वाला टेबलेट होएगा मतलब Realme Pad से भी सस्ता होएगा 10-11,000 के आसपास या 10,000 के आसपास ही हो सकता है बात करें Xiaomi को लेके तो बहुत लोग यह Xiaomi 12 series का वेट कर रहे हैं इंडिया में तो अब थोड़े वह thin लीक से ग्याराने start हो जिसमें हमें दो स्मार्टफोन देखने को मिलेंगे Note 11 Pro 4G और Pro 5G दोनों में 120Hz AMOLED डिस्प्ले होगी दोनों में 5000 mAh बैटरी 67W charging पर जो फरक आएगा और दोनों में कैमरा भी सेम होने वाला 108 Megapixel पर जो फरक आएगा 4G में हमें Helio G96 processor देखने को मिलेगा जो कि अपने price के सा स्मार्टफोन होगा Redmi Note 11 Pro 5G जो इंडिया में आना वाला Note 11 Core globally already launch हो चुका है और इसकी वीडियो में क्या देखना चाहते हो कैसा होगा स्मार्टफोन क्या प्राइज क्या पुता के इंडिया में आएगा तो आई बेटर में दे दूँगा जाकर देख सकते हो और 28 फरवरी को पोको लॉंच करने वाला पोको M4 Pro 5G अब यह रिब्रेंड होगा Redmi Note 11S का पोको का कोई original फोन नहीं होता रिब्रेंड ही होता है और इसी स्मार्टफोन पोको का M4 Pro 4G जो की Redmi Note 11S आया था इंडिया में इसका रिब्रेंड होगा और पोको बहुत जल्दी अपनी एक स्मार्ट स्मार्टफोन लॉंच करना स्राट करें वाट एक साथ बैक टू बहुत सारे स्मार्टफोन लॉंच होने वाले ऐसे अभी पोको M4 Pro 5G लॉंच हुआ है अब 4G लॉंच होने वाला है उसके बाद पोको का X4 Pro X4 भी लॉंच होगा F4 GT भी लॉंच होगा जो की Redmi K50 Gaming Edition Gaming Edition नाम से चाहिन नामे गया था पोको का C4 भी आ सकता है तो बहुत सारे स्मार्टफोन पोको के बहुत जल्दी इंडिया में लॉंच होने वाले हैं और फाइनली एसोस ने सर्प्राइस दे दिया अला कि सर्प्राइस इतना बड़ा नहीं है एसोस का 8Z 8Z कुछ भी कह सकते हो यह 28 फर फोन मोटरोला का एज 30 प्रो 50,000 प्राइज रखी है और बैंक ओफर वे ग्यार लगा के 45,000 तक पहुच जाएगा और यह इंडिया का चीपेस स्नैप्रेगन 8 जनरेशन वन के साथ आने वाला फोन है इसके अलावा इसमें 144 एक्स की एमोलेट डिस्प्ले 4,800 एमेज बैटरी 68 वाट की चार्जिंग और 15 वाट की वाइरलेस चार्जिंग भी देखने को मिल जाएगी और सेमसंग ने अपनी सेमसंग टैब स म्तलब बहुत ज्यादा ये प्राज रख दिये यार बाकि जिसको लेना होगा वो लेगा बट मेर्को तक रगता है इस बार इन अपने टैबलेट की प्राज़ग बहुत जादा इंक्रीज कर दिए और Samsung की इंडिया वाली वेबसाइट पर लिस्ट हो चुका है Samsung का A03 हाला कि प्रैसिंग में 11 भी रिवील नहीं हुई है बड़ स्पैसिफिकेशन की बात पूर्ण तो Unisoc T606 प्रोसेशर 48 मेपिक्सल कैमरा HD plus LCD display 5000 mAh बैटरी और अराउं 10-11000 का यह होने वाला है तो काफी जल्दी pricing रिवील भी हो जाएगी और मतलब इसी महीना में इंडिया में देखने को मिल जाएगा या फिर यह महीना खाता होने वाला अगले महीने तक देखने को मिल जाएगा और एक यूट्यूबर है जैरी रि में कमी है तो वह अलग इशू होगा वह अलग हो सकता है बट बैंट टेस्ट को देखके बिल्ड क्वाल्टी जज़ करना तो मेरे को प्रैक्टिकल नहीं लगता और वनप्लेस ने बैंगलोर में वर्ल्ड का लार्जेस्ट ओफ्लाइन स्टोर ओपन किया है इंडिया में तो लोंच हुई और OPPO के ENCO X2 लोंच हुई अलग ही जादा कुछ बात करूँगा नहीं वीडियो बहुत लंबी चली जाएगी लेकिन जो टेबलेट है स्नपडेकन 870 के साथ 128 LCD डिस्प्ले के साथ 20K के अराउंड आता है 8000 वाट की चार्जिंग तो काफी कमाल का टेबलेट ह है बट पता नहीं इंडिया में आएगा या नहीं और वीवो ने लाउंच कर दिया अपना वीवो वी 23E स्मार्टफोन डाइमेंस 8810 के साथ 50 मेगापिक्सल का कैमरा 44 मेगापिक्सल की सेल्पी 44 वाट चार्जिंग 4000 एमेज बैटरी AMOLED डिस्प्ले 26,000 प्राइज रखी है ज नहीं बागी खतम करते हैं आज की वीडियो पर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेकन बिल्कुल मच जाना हो डिस्क्रिप्शन में देगाए लिंक से आपको में इस्ट्राग्राम और ट्रेटर फोलोग कर सकते हो दोस्तों अगर आपकी कोई वीडियो लेटी करें तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना मैं विलूँ आपसे जल दिया अपनी अगली वीडियो में जबता के लिए की पॉ